संभोग करना है तो सिर्फ उस इस्तरी का नाम लेकर अभी एक टोटका कर दीजिए आधा घंटा काफी है आधे घंटे के भीता में वो इस्तरी खूद आपको अपने कमरे में बुलाएगी अपने बेडरूम में बुलाएगी आपकी बिना नहीं रहा पाएगी इस दुनिया में जितने भी सारे पूरूस है उनमें से 90% ऐसे पूरूस है जो चाहते किसी इस्तरी को अपने वस्म कर ले और उसके साथ में संभोग करे आपके भी मन में होगा ये आपके मन में है तो आप इस वीडियो को लाश्ट जरूर देखिएगा और इसका फैदा जरूर उठाईएगा बहुत सारे ऐसे लोग है जो वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं नहीं समझते हैं और बोलते हैं कि गुरुजे मेरा काम नहीं हुआ और मैं आप सो एक बात और बता दू कि ये आजमायगा तोटका है पल भर में काम करेगा आधा घंडा काफी है विश्वास के साथ में आपको ये तोटका करना है जिस भी इस्तरी के साथ में आप करना चाहते हैं बस उस इस्तरी का नाम लेकर अभी ये तोटका कर दीजिए शिर्क दो से तीन मिनट का आपको समय देना है वो इस्तरी आपके बिना नहीं रहा पाएगी खुद चलकर आपके पिछे पिछे आएगी वो खुद आपको बोलेगी कि आओ मेरे पास आओ मेरे कमरे में आओ वो इस्तरी आपके बिना नहीं रहा पाएगी आपके साथ सब कुछ करने के लिए राजी हो जाएगी तैयार हो जाएगी वे इसतरी खोद आपको बोलेगी आपको कुछ बोलने की जरूध नहीं है आईए बतलाते हैं कि कैसे आप ये पॉर्फुल वह सी करन करना है ताकि कोई भी इस्तिरी हो आपके साथ करने के लिए त्यार हो जाए उसके पहले ये दियाक मरचानल पर नए हैं अभी तक मरचानल को सब्सक्राइब में किये तो प्लीज सब्सक्राइब करेजिए और बिलगंटी को दबा दीजिए तक हम जितने भी उरुणाएंगे सबसे पहले आपी के पास में जाएगा हम इतना मेहनत करके आप लोग के लिए वीडियो बनाते हैं फिलिज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आईए बतलाते हैं इस दुन्या में बहुत सारे ऐसे फूरूस हैं जो चाहते हैं किसी साधी सुधा महिला को अपने वस में कर ले किसी कुमारी लड़की को अपने वस में कर ले और उसके साथ में संभोग करे कुछ कुछ करे तो आप इसका प्रियुक जरूर किजिए अभी कर दीजिए ज़ादा से ज़ादा दो से तीन मिनट का समय आपको देना है और इसी दो तीन मिनट में किसी भी इस्तरी को अपने वस में इस तरह से कर सकते हैं कि वो इस्तरी खुद आपको अपने कमरे में बुलाएगी वो इस्तरी खुद आपको बोलेगी कि आओ मेरे पास आओ आई ये बतलाते हैं लोगतो कि कैसे आपको योशिकरन टुटका करना है ताकि कोई भी इस्त्री हो आपके साथ में सब कुछ करने के लिए त्यार हो जाए राजी हो जाए आई ये बतलाते हैं दिख़ीगा जिस भी इस्त्री को पाना चाहते हैं पूरा तन मन से उसके साथ में कुछ करना चाहते है उस सिस्तरी का नाम आपको एक भोजपत्र पर लिख देना है भोजपत्र आपको दुकान से असानी से मिल जाएगा और उसको करना कि आपने सर से 2-4 बाल ले लेना है बाल ठीक ना दो चार बाल ले लेना है और उसी भोजपत्र पर जहां पर उस इस्तरी का नाम लिखे हैं उसके उपर से क्या करना है रख देना है उसको ठीक ना उसके नाम के उपर क्या करना अपने बाल को रख देना है रखने के बाद मैं भोजपत्र को अच्छी तरह से मोर ऊंडिंगे इस प्रकार से के बाल से बाहर नहीं गिरें यूज से मोर दीजिएगा आमको करना क्या हूं ठ्यान से देखिएगा आप अपने घर से थोरी सी मतर में देशी घहीं ले ले, सुध होना चाहिए ठीक है ना, देशी घहीं ले ले, उस घहीं को उसके उपर से लेप लगा देना है, भुजपत्र को उपर से लेप लगा देना है, लेप लगानी के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से दिखिए की है जिस भी स्तनी के साथ में आप करना चाहते हैं वर शिस्तर इस दिया कर के उस भोजब्वत्र को आपको क्या करना है कहीं भी मुष्ध गहर होता है जहां पर घर होता है उसमें कि खत्तर सब्सक्राज़ फाए है उसको और ले वो इस्तरी खोद आपके पास चल कर आएगी, आपके बिना नहीरा आपाएगी, क्योंकि आपका बाल वहाँ पे गया है, उस इस्तरी के साथ में जारू टूना हुआ है, वो इस्तरी आपके बिना नहीरा आपाएगी, आपके साथ सब कुछ करने के लिए राज ही हो जाएगी, एकदम वो खुद आपको भोलेगी कि आओ मेरे पास आओ मेरे कमरे में आओ यदि आपको समझने में जहां भी दिकत हुआ है निचे कमेंट कीजिए कि हम आपकी जरूर मरत करेंगे और यदि आप हमरे चानल पर नए हैं अभी तक में चानल को सब्सक्राइब नहीं कि तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और गहंटी को दबा देजिए तक हम जितने भी बढ़नाएंगे सबसे पहला भी कपास में जाएगा